अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ विश्व कप में अपने शानदार प्रदर्शन के बाद 18 वर्षीय are Praggnanandhaa और उनके परिवार के सदस्यों ने केंद्रीय खेल मंत्री anurag thakur से मुलाकात की। केंद्रीय मंत्री ने ग्रैंडमास्टर और उनके माता-पिता को सम्मानित किया। ग्रैंडमास्टर प्रगनानंद ने इस दौरान बात करते हुए देश के समर्थन के लिए धन्यवाद किया और कहा कि किस तरह समर्थन उनके खेल को और बेहतर बनाता है।
The support we are getting here is very important, I think, because in other countries sometimes they don't get the support, and I'm very happy that we are getting the support, and it's also motivating and inspiring us to do even work harder and also perform well in the tournaments.
वहीं केंद्रीय मंत्री anurag thakur ने भी इस संबंध में बात की है और praggnanandhaa को उनके शानदार प्रदर्शन के लिए बधाई दी है।
सबसे पहले तो मैं praggnanandhaa को बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। भारत का नाम बहुत रोशन किया है और बहुत छोटी उम्र में ग्रैंड मास्टर बनना, इंटरनेशनल ग्रैंड मास्टर बनना और मात्र 16 साल की उम्र में वो कर दिखाना जो पहले कोई नहीं कर पाया, और अब 18 साल की उम्र में विश्व कप के फाइनल में पहुंचना, शानदार प्रदर्शन करना, इसके लिए मैं इनको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। इनको देखकर लाखों युवाओं में प्रेरणा आती है कि वो चेस खेलें और चेस में अच्छा करें। हालांकि शतरंज और चेस का ओरिजिन भारत ही था, लेकिन वर्षों लग गए भारत को चेस ओलंपियाड कराने में भी। बहुत सफल चेस ओलंपियाड यहाँ पर हुआ था, लेकिन उससे बड़ी खुशी की बात है, एक नहीं अनेक हमारे खिलाड़ियों ने चेस में बहुत शानदार प्रदर्शन किया है। और जिस तरह से praggnanandhaa की ये जर्नी रही है, 10 साल की उम्र से लेकर 18 साल की उम्र तक, एक नहीं अनेक उपलब्धियां हैं, इसके लिए इनको बहुत बहुत बधाई।
आपको बताते चलें कि FIDE विश्व कप फाइनल मैच में praggnanandhaa ने विश्व नंबर 1 मैग्नस कार्लसन के खिलाफ शानदार प्रदर्शन किया था। हालांकि कार्लसन ने praggnanandhaa को मात दे दी थी और भारतीय शतरंज ग्रैंडमास्टर को 2023 FIDE विश्व कप के उपविजेता के पद से संतोष करना पड़ा, लेकिन वे अपनी बेहतरीन प्रदर्शन की वजह से चर्चा में बने हुए हैं।